सबसे ज़्यादा पीड़ा हम लोगों को जो दे रहे हैं, फर्जी पोस्ट जो डाल रहे हैं, एक फर्जी पोस्ट से सौ फोन पहुंचते हैं उनके परिवार के पास। अगर दुआ नहीं कर सका तो, तो चुप्पे घर में बैठो, इंतजार करो, जब राजू भैया ठीक हुई कहेंगे खुद ही तुमका पता चल, लेकिन अफवाह ना फैलाओ। तुम्हारे पैर छुई के हाथ जोड़ के निवेदन है।
राजू श्रीवास्तव के लिए गुरुवार के दिन जिस तरह की खबरें आई, जिस तरह की चिंताजनक बातें हॉस्पिटल से या अफवाहों के साथ या कई लोगों के अपने ट्वीटों के साथ उड़ती रही, उसको लेकर पूरा परिवार चिंतित था। हम सब चिंतित थे, सभी को लगता था कि राजू का क्या होगा। लोगों ने एक नाउम्मीदी की तरफ बढ़ रहे थे। उसी समय चौ-, उसके 24 घंटे बाद आज शुक्रवार को राजू के स्वास्थ्य को लेकर कुछ राहत भरी खबरें भी आई हैं। कौन सी राहत भरी खबर है, ये खुद जानकारी हमको दे रहे हैं राजू के सबसे सह-, खास सहयोगी कानपुर के रहने वाले अन्नू अवस्थी जी। अन्नू अवस्थी जी भी किसी पहचान के मोहताज नहीं है, क्योंकि वो खुद बहुत बड़े हास्य कलाकार हैं। पूछते हैं कि उनके परिवार से क्या बात हुई और क्या कहा है। सर, क्या बात हुई उनके परिवार से, किससे हुई और क्या बात हुई?
सवेरे मेरी उनके भतीजे प्रबल श्रीवास्तव से बात हुई, वो आईसीयू के पास थे। उन्होंने बताया कि इस टाइम हम लोग आईसीयू के बाहर खड़े हुए हैं और दो ही मिनट पहले उनकी डॉक्टरों से बात हुई थी। डॉक्टरों ने कहा कि अब कल से बहुत बेहतर हैं और हम लोग भी यहाँ ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। हमेशा सच का साथ देने वाले हनुमान जी, जिनके बगल में हम बैठे हैं, आज कन्हैया का जन्म है, आज राजू का एक नया जन्म होगा। आज शाम तक राजू हिलेंगे डुलेंगे, हो सकता है कुछ बोलें। आज राजू भैया का जन्मदिन है, भगवान उनके साथ है, देश उनके साथ है। शाम तक का कोई बहुत अच्छी सूचना आएगी, मेरी भगवान से प्रार्थना है। हमने आज तक जो पुण्य किए हैं भगवान राजू भैया के लगा दे। शरीर में उनके जो पुर्जा चाहिए हमारा पुर्जा निकाल के राजू भैया के लगा दे, क्योंकि हमारी ज़रूरत केवल हमारे परिवार को है, राजू भैया की ज़रूरत पूरे देश को है। हम नहीं होंगे राजू भैया हमारा परिवार संभाल लेंगे, लेकिन राजू भैया का रहना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। और राजू भैया, हम तुमको सीधे सीधे धमकी दे रहे हैं, हमारा इतिहास पता कर लो। हम शुरू से जोकर नहीं रहे, हम जो कहते हैं वही करते हैं। हम तुमको धमका रहे हैं, तुमको उठना पड़ेगा, सीधे उठो या टेढ़े उठो, सीधे लौटो या तुमका हम जबरदस्ती लेके आई, कुछ भी करके तुमको आना पड़ेगा। तुम्हारी जरूरत परिवार को है, अंतरा को है, आयुष्मान को है, शिखा भाभी को है, पूरे देश को है। तुम ज्यादा गोलीबाजी ना करो, अब बहुत हो गया, अब समझ लो बर्दाश्त के बाहर हो रहा। अब तुम उठो, आंखें खोलो और हम लोगन के बीच में आओ।
देखिए, ये दर्द है, कहते हैं धमकी में भी दर्द है, ये इमोशनल दर्द है, इमोशनल एहसास है राजू के लिए अन्नू अवस्थी का, क्योंकि सचमुच है कि ये हंसी के फवारे लोग बांटते हैं, लेकिन इनके भी दिल होता है अपनों के लिए, समाज के लिए, और उस दिल में एक दर्द है कि राजू कब आएंगे। और ये पूछते हैं आपसे कि राजू जी का कोई ऐसा वाक्य बताइए जिससे आपको लगता है कि राजू वास्तव में सामाजिक और लोगों के दिलों में बसते हैं।
अ, राजू भैया के एक नहीं एक हजार वाक्य हैं। एक बार, अ, राजू भैया के पास एक अचानक उनका मित्र पहुंच गया, हम लोग बम्बई में रहन, और जब पहुंचा राजू भैया दो फ्लैट केवल इसलिए अपने खाली रखे हैं कि कानपुर से जो उनके मित्र हैं वे अक्सर बिना बताए पहुंच जाते हैं। राजू भैया का जो हम लोगन का नाम है वो सत्य प्रकाश नाम है, उनका असली नाम सत्य प्रकाश है, इसीलिए हम कह रहे हैं इस सत्य का साथ दे वाले हैं, सत्य प्रकाश का साथ कैसे छोड़ सकते हैं। हम लोग सत्तू सत्तू कहते थे इनको कि किदवई नगर हनुमान मंदिर अली गली में पढ़ते थे, तो, अ, क्या बताएं, हमें तो शब्द नहीं निकल रहे हैं, तो कई मित्र इनके अचानक पहुंच जाते हैं उधर के जो हैं। तो एक बार एक मित्र आ गया, हम और राजू भैया बैठे रहन, तो वो अचानक कहे इसकी कुछ पैसा चाहिए, नाम ना बताइए उस मित्र का, पहले भी चार पांच बार पैसा ले जा चुका रहा है कि लौटार दे लौटार दे, लेकिन भैया का पता रहा है कि स्थिति ठीक नहीं, पैसा चाहिए। तो भैया पूछें कि कितना चाहिए, तो वो बीस हजार का मन बना के आया था कि बीस हजार मांगब, दस हजार तक मिल जाई तो हमें काम चल जाई। कहीं ना भैया हम का बताई, तो राजू भैया कहीं दो लाख दे दे काम चल जाई, तो वो हमारी खुशी के पगला गवा, कहने लगा हाँ हाँ बस इतने में काम चल जाई। और इस तरह से हमारी नज़र में कम से कम पचास लोग हैं जिनको राजू भैया आर्थिक मदद करते थे। कानपुर से उनका कोई लेना देना नहीं। अभी सर्दी पड़ी, राजू भैया फोन करें, कहीं इस बार सर्दी बहुत पड़ रही है, हम कहा कहीं यार कम्बल बंटवा दो तुम उन पे। तो हमने कहा का लेना देना, यहन व्यापार मंडल और दुनिया के मंडल। बोले नहीं व्यापार मंडल बांट रहा, फोटो खींच रहा, अपना सब कर रहा, अच्छा काम व्यापार मंडल कर रहा, लेकिन तुम गांव गांव जाओ जहां कोई देखे ना, कोई का बताना नहीं, हम पैसा ट्रांसफर कराए दे रहे हैं। हम कहा अगर पैसा ट्रांसफर कराइयो तो फिर हम ना बांटब, या फिर तुम कहे हो हमें बात रखे जो हम बांट रहे हैं, तो फिर हम लोग बिठूर, चौबेपुर, नदिया, उत्तरी पूरा सब गांव गांव जाके उनके जन्मदिन वाले दिन कम्बल अम्बल बांटा। और अभी पानी की मोटरें लगवा गए रहे हैं, जो पानी नहीं पिए वाला ठंडा होता है वो लगवा गए। चलते फिरते जैसे आप हो, आप इतने बड़े पत्रकार हो, लेकिन वो जाते समय जरूर पूछ लेंगे घर में सब ठीक, कोई जरूरत तो नहीं। आर्थिक जो आर्थिके से आदमी भागता है, वो आर्थिक में ही घुसते थे, उनको पता था कि इनकी दुनिया मदद कर देगी, कैश में कोई नहीं, लो डाल लो यार, डाल लो, फिर भी कर लो। तो ऐसा देवता स्वरूप आदमी जिसके इतना बड़ा दिल, अब इसके बाद तो लोहे का दिल हो ही सकता, इतना बड़ा दिल और उस दिल पे आदमी कह रहे हैं कि नसें ब्लॉक हो गई, फलानी ब्लॉक हो गई। अरे यार, उस दिल के विषय में सोचो तो कोई हल्का फुल्का दिल लगा है, नसें ब्लॉक हुई गई हैं। ठीक से चेक करो, सब कुछ ठीक है। और राजू भैया का डॉक्टर साहब ठीक करो, सब काम छोड़ो, उनका ठीक करके भेजो। दैट्स ऑल. हम लोग कुछ नहीं चाहते, हम लोगों का राजू भैया चाहिए बस।
अच्छा, आज जिनसे बात हुई आपकी, तो पत्नी और बच्चों की क्या हालत है? क्या लगता है कि डॉक्टरों से उनसे लगातार कांटेक्ट में है, तो उन्होंने कुछ कहा, आज कुछ अच्छा रिस्पांस मिला है?
हाँ, दरअसल जब डॉक्टर कह देते हैं कि आज ठीक है तो हम लोग खुश हो जाते हैं, उनका परिवार खुश हो जाता है, उनके मिलने वाले खुश हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा पीड़ा हम लोगों को जो दे रहे हैं, फर्जी पोस्ट जो डाल रहे हैं, एक फर्जी पोस्ट से सौ फोन पहुंचते हैं उनके परिवार के पास, सौ फोन आवत हैं हमरे पास। कोई लोग कोई चार्जर लिए बैठे नहीं है। हमने बात करी दस मिनट बाद, कल तो एक इतने बड़े चैनल से फोन आ गया, चैनल का नाम न लेवे बड़ी बदनामी। कोई हमका फोन करें, कहीं क्या स्थिति है, कहाँ लाएंगे, चकेरी एयरपोर्ट उतारेंगे कि कहीं और। हमने कहा क्या हुआ भैया, बोले वो यार एम्बुलेंस बुक हो रही है, सब काम हुई हुआ। हमने कहा यार बिल्कुल तुमका जो शब्द काम का बिल्कुल वही होगा यार, तुमका ये सब कौन बता दी, बोले अंदर की बात है। हमने कहा जाओ अपना काम करो। तो जो इस तरह की खबर है ये हम लोगों को, राजू भैया के परिवार को, राजू भैया के फैन को और तोड़ देता है, परेशान करता है। अफवाह की जगह अगर दुआ करो तो अब तक राजू भैया ठीक हो गए होते। हम ये नहीं कह रहे हैं कि तुम किसी ईर्ष्या बस पोस्ट डालते हो, जलते हो, लेकिन एक बार फिर वो कौआ कान लेगा, कान छुई के देख लो। उगल गूगल मित्र यार दुनिया के बड़े बड़े पत्रकार हैं, उनसे पूछ लो, सीधे पोस्ट डाल दे तो फोन पहुंचे लगत है। कोई बगल में खटिया डाले तो बैठी नहीं है शिखा भाभी, क्यों तुरंत बता दें। उनका भी नीचे से ऊपर भागना पड़ता है, लगता है कभी कभी कि जो फोन कर रहे हैं ऐसा नहीं, नहीं के पास सूचना सही हो। तो अफवाह से बचो, अगर दुआ नहीं कर सका तो, तो चुप्पे घर में बैठो, इंतजार करो, जब राजू भैया ठीक हुई कहेंगे खुदे तुमका पता चल। लेकिन अफवाह ना फैलाओ, तुम्हारे पैर छुई के हाथ जोड़ के निवेदन है, शांति से रहे दो। परिवार पहले है बहुत परेशान है, एक पोस्ट पड़ती है उसकी देखी देखा एक हजार पोस्टें, जैसे होड़ लगी है कि हम पहले बतावा रहा है, अब हमका राष्ट्रपति पुरस्कार मिल जाए। कुछ नहीं, गलत अफवाह फैला रहे हो, परेशान पर, पर, परिवार का परेशान कर रहे हो, ना करो मेरे भाई, दुआ करो राजू भैया हम लोगन के साथ होंगे।
तो ये है अन्नू अवस्थी जी, जो राजू के इमोशनल भाईचारे में उनकी रहमदिली के मुरीद तो हैं ही, लेकिन उनको शिकायत भी होनी भी चाहिए शिकायत कि जब लोग चारों तरफ से अपने हास्य के सुपरस्टार को सलामती देखना चाहते हैं, उसमें कुछ कंट्रोवर्सी में, कुछ अफवाहों के इस तरह के दौर चल पड़ते हैं, ट्वीट हो जाते हैं, कुछ हो जाते हैं, उससे सबका हृदय टूटता है, कंपन होता है। वो हम सबको सोचने वाली बात है कि हमें ऐसा नहीं करना है कि राजू से जुड़े हुए लोगों को दर्द देना है, हमें उन्हें खुशियां देनी, क्योंकि ये मामला एक खुशी बांटने वाले स्टार का है। तो ऐसा सबकी उम्मीद है कि अब ऐसा लोग नहीं करेंगे। डॉक्टर जो बुलेटिन जारी करेंगे उनसे ही संतुष्ट होंगे। और सबसे बड़ी बात है कि अभी अन्नू अवस्थी ने उनके परिवार से जो बात की है, उनका कहना है कि कल की तुलना में आज कुछ बेहतर है, ये कुछ ही काफी है इस एहसास के लिए कि राजू शायद फिर ठीक होंगे और लौट के आएंगे। रंजय सिंह, Kanpur Tak.